घर में झाड़ू लगाते समय यदि ये गलतियां आप करते हैं तो आज ही सुधार लो अपनी इन गलतियों को, नहीं तो भविष्य में ऐसे आपको भुगतान करने पड़ेंगे कि आपने सोचे भी नहीं होंगे। क्योंकि झाड़ू लक्ष्मी का स्वरूप कहा जाता है। यदि आपने झाड़ू लगाते समय ये गलतियां की तो आपको इसके काफ़ी बुरे प्रभाव देखने को मिल सकते हैं। तो इस पूरी वीडियो को देखिए और समझिए कि आप ऐसी कौन सी गलतियां झाड़ू लगाते समय करते हैं या झाड़ू के साथ करते हैं जो कि आपको नहीं करनी चाहिए। तो सबसे पहली जो गलती है, सबसे पहले जब आप जगते हो तो जगने के बाद सबसे पहला काम अपने घर के अंदर झाड़ू लगाया करिए, उसके बाद दूसरा कोई काम किया करिए। मैंने पर्सनली बहुत सारे ऐसे घरों में महिलाओं को देखा है जो सुबह जगने के बाद में सबसे पहले झाड़ू ना लगा करके घर के दूसरे कामों में लग जाते हैं। ऐसा करना बेहद गलत है। तो सबसे पहले झाड़ू लगाएं। दूसरा, जब आप झाड़ू लगा रहे हों उस समय पर यदि आपकी झाड़ू किसी व्यक्ति के पैर से टकरा जाए तो उसी समय पर झाड़ू को माथे से लगा लें, क्योंकि झाड़ू को लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। और इस तरह से झाड़ू यदि किसी के पैर से टकरा जाए तो झाड़ू को माथे से लगा लेना चाहिए, नहीं तो ये उसका तिरस्कार माना जाता है। इसके साथ साथ जब आप घर के अंदर झाड़ू लगा रहे हों तो इस बात का भी ध्यान रखें कि घर के अंदर लगाने वाली झाड़ू अलग होनी चाहिए और आपके घर का जो मुख्य द्वार है उसके बाहर सड़क पर यदि आप द्वार झाड़ते हैं, दहलीज साफ करते हैं, तो दहलीज साफ करने के लिए एक दूसरी झाड़ू होनी चाहिए। बहुत सारे परिवार में एक ही झाड़ू का प्रयोग पूरे घर की झाड़ू लगाने के लिए और मेन दरवाज़ा साफ करने के लिए उसी झाड़ू का प्रयोग किया जाता है। याद रखिएगा, घर के अंदर की जो झाड़ू होती है उसे कभी भी बाहर का रास्ता नहीं दिखाना है। यानी कि घर के अंदर जो आप झाड़ू रखते हैं उसे पूरा घर साफ करें, लेकिन जब आप मेन दरवाजे को साफ करें तो दूसरी झाड़ू रखें और उस दूसरी झाड़ू से ही आप मेन दरवाजे को साफ किया करें और उस झाड़ू का प्रयोग केवल मेन दरवाजे को साफ करने के लिए ही करें। घर के अंदर की सफाई करने वाली झाड़ू को मेन दरवाजे के बाहर सफाई करते करते लेकर के जाना वर्जित माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि आपने अपने घर की लक्ष्मी को अपने घर से बाहर निकाल दिया है। इसलिए ये गलती अधिकांश महिलाएं करती हैं जो कि उन्हें नहीं करनी चाहिए और भविष्य में इसका बहुत भारी भुगतान करना पड़ सकता है। इसलिए आज ही इस गलती को छोड़ दें। इसके अलावा झाड़ू लगाने के बाद में उस झाड़ू को ऐसे ना रखें कि किसी की उस पर दृष्टि पड़े, बल्कि झाड़ू को छुपा करके रखें। घर की कोई ऐसी जगह बनाएं जहां पर झाड़ू को छुपा करके आप रखें।
और इसमें याद रखने वाली बात यह है कि घर में झाड़ू लगाने के बाद झाड़ू को कभी भी खड़ा करके नहीं रखना चाहिए, यानी कि झाड़ू कभी भी दीवार के सहारे या किसी के सहारे खड़ी करके आपको नहीं रखनी है। झाड़ू को हमेशा लिटा करके रखना है और छुपा करके रखना है। इस बात का भी आप विशेष ध्यान रखें। जब भी घर की झाड़ू आपको बदलनी हो तो झाड़ू जब तक नई ना आ जाए तब तक पुरानी झाड़ू को आपको फेंकना नहीं है, क्योंकि जब तक नई झाड़ू यानी कि लक्ष्मी आपके घर में नहीं आ रही है तब तक पुरानी लक्ष्मी यानी कि वो झाड़ू जिसका आप अब तक इस्तेमाल कर रहे थे उसको घर से बाहर नहीं निकालना है। जब नई झाड़ू आ जाए और आप उस नई झाड़ू से एक बार झाड़ू लगा लें, उसके बाद ही आपको पुरानी झाड़ू को फेंकना है, उससे पहले नहीं। और इसमें ध्यान रखने वाली बात यह भी है कि पंचक यानी कि अमावस्या के आसपास पांच नक्षत्र ऐसे होते हैं जिनको पंचक के नाम से जाना जाता है। उन पंचकों में आपको झाड़ू नहीं लेनी है, ये ध्यान रखने वाली बात है। इसके अलावा जो धनतेरस यानी कि धन त्रयोदशी आती है उसमें आपको झाड़ू ज़रूर खरीदनी है। साल में एक बार झाड़ू धनतेरस के दिन आप ज़रूर लें, इस बात का भी विशेष ध्यान रखें। अब एक ऐसा महा उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं जिसे आप करके घर में झाड़ू लगाने के साथ-साथ आप माँ लक्ष्मी को भी प्रसन्न करके अपने घर में धन की ऐसी वृद्धि करेंगे कि कुछ ही महीनों में आपकी काया पलट हो सकती है। जी हाँ, घर की जो महिलाएं हैं वह साक्षात लक्ष्मी का स्वरूप हैं, क्योंकि महिलाओं को लक्ष्मी स्वरूप माना गया है। इसलिए घर में जो महिलाएं हैं वह साक्षात लक्ष्मी हैं और उनके हाथ में जो झाड़ू है वह भी लक्ष्मी का ही स्वरूप माना माना गया है उस झाड़ू को भी। ऐसे में क्या करना है कि जब भी महिलाएं घर में सुबह झाड़ू लगाती हैं तो उस समय पर वह माँ भगवती लक्ष्मी का स्मरण करती रहें। जब तक झाड़ू पूरी ना हो किसी से बात ना करें और बस झाड़ू लगाते लगाते अपने मन में इस प्रकार से स्मरण करती रहें, जय माँ लक्ष्मी, श्री लक्ष्मी नमः, महालक्ष्मी नमः, महालक्ष्मी नमः, श्री लक्ष्मी नमः। इस प्रकार से माँ भगवती लक्ष्मी जी के नाम का मन ही मन जाप करती रहें और जाप करते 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 झाड़ू लगाती रहें पूरे घर की। आप कुछ ही महीनों में देखिएगा कि आपके घर में जो पैसों की परेशानी थी वह दूर होने लग जाएगी। ये महा उपाय है, इसे कोई नहीं करता, लेकिन आप करना शुरू करिए और आप इसके लाभ उठाइए। इसी के साथ साथ हम आपको बता दें कि कभी भी भूल कर भी शाम को सूर्यास्त हो जाने के बाद घर में झाड़ू नहीं लगानी चाहिए। यानी कि अगर आपको शाम को झाड़ू लगानी है तो सूर्य अस्त होने से पहले आप झाड़ू लगा लें। ये वीडियो बहुत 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 लाभप्रद है। इस वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करिए ताकि वह भी इससे लाभ ले सकें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जाकर के हमें बताइएगा और कमेंट में जाके जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखिएगा, इससे हमें पता चलेगा कि हमारी माता बहनों ने इस वीडियो को अंत तक देखा है। ऐसी ही रोचक जानकारियां प्राप्त करने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए जीवन दर्पण ज्योतिष।